हेलो बच्चों, I am Pulkit Sharma, your physics mentor. आज हम Motion In A Straight Line में पार्ट टू, जिसका नाम है स्पीड, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में जाना था और ये बताया गया था कि इस पार्ट को अगर आप कवर नहीं करेंगे तो सेकंड पार्ट में काम बनना स्टार्ट नहीं होगा। स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन तीन ऐसे टॉपिक हैं जिसमें NEET में भर भर के सवाल आते हैं और हर बार पूछे जाते हैं। इसलिए आज जो हम पढ़ने वाले हैं स्पीड, उसके सवाल जो है हम करेंगे, जो NEET में आए हुए हैं वो भी, और हमारे जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, स्पीड होता क्या है। तो नाम से पता लगता है, हम बोलते हैं तू कितने स्पीड से मेरे घर पहुंचा है, या हम बोलते हैं हम कितने स्पीड से स्कूल तक पहुंचे हैं। तो बाइक के लिए हम स्पीड का नाम यूज कर लेते हैं। तो एक्चुअली बोला क्या, कितनी डिस्टेंस कितने टाइम में कवर की है। अब इस पार्ट को हम ऐसे बोलते हैं कि मैंने अपनी बाइक की स्पीड को बढ़ा दिया तो मैं जल्दी पहुंच गया। तो एक्चुअली किया क्या, टाइम और डिस्टेंस के बीच में एक रिलेशन क्रिएट किया, इसके अलावा कुछ काम नहीं है। आइए स्टार्ट करते हैं स्पीड से। डेफिनेशन पढ़ते हैं, उसके बाद काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। स्पीड क्या होता है? The rate of change of distance covered with respect of time is called speed. तो अगर आप बोलोगे speed equals to distance upon time, तो बात बिल्कुल करेक्ट है या गलत है? बिल्कुल करेक्ट बात है। समझते हो? आओ जरा देखते हैं। Speed equals to distance upon time. Distance travelled by the particle in unit time is called speed. It is a scalar quantity. Scalar quantity और वेक्टर के बारे में आगे और डिफाइन करके पढ़ेंगे, पर आपको भी बता देते हैं स्केलर क्वांटिटी एक्चुअली होती क्या है। स्केलर क्वांटिटी जिसका ओनली मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होती। और वेक्टर क्या होता है, जिसकी डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड होता है, उसको बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी। तो speed is a scalar quantity. Clear है? फॉर्मूला चेक करते हैं। स्पीड का हमने फॉर्मूला लिखा है डिस्टेंस टेंस अपॉन में टाइम। तो डिस्टेंस को किसमें मेजर करेंगे? लेंथ में। टाइम को किसमें करेंगे? सेकंड में। तो इसका क्या बन जाएगा, यूनिट क्या बन जाएगा, M zero L one T minus one. ये क्या बन जाएगी? डायमेंशन। और यूनिट क्या बन जाएगी? मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड या मीटर की सेकंड की माइनस वन, पलटी मार के ऊपर आ जाएगा। Dimension M zero L one T minus one, T पलटी मार के कहाँ आ गया? ऊपर आ गया। क्लियर बात है। चलो लाल चटनी में क्या लिखा है चेक करते हैं। For a moving particle speed can never be negative zero, it is always क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा। अब याद करो जो पार्ट वन में हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में हमारे चांद सितारे पड़े थे, इसमें साफ साफ बोला गया था कि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं होगा और जीरो बात नहीं करेगा, हमेशा पॉजिटिव बात करेगा। अब इस फॉर्मूले में चेक करते हैं तो फॉर्मूले में साफ साफ शब्दों में लिखा गया है speed equals to distance upon time. तो डिस्टेंस का रिलेशन किसके साथ बन रहा है? स्पीड के साथ बन रहा है। तो अगर इसको आप जीरो कर दोगे तो स्पीड भी क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी, तो जो कि संभव नहीं है। तो हमने क्या बोला, ऑलवेज क्या है, पॉजिटिव है। काटा मारने का मतलब है ये चीज संभव नहीं है, सिर्फ क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। क्लियर है चर्चा, क्लियर है। अब स्पीड यहां तक तो हमारा पार्ट जो था वो नाइन्थ का पार्ट था। अब इलेवेंथ में क्या करेंगे, स्पीड को पूरी तरह से खोल देंगे, जितने भी इसके पार्ट बनते हैं और हमारे NEET में जितना भी पूछा जाता है उस पार्ट को हम कवर करना स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करते हैं यूनिफॉर्म स्पीड। इसको आप ऐसे चर्चा से समझ सकते हो जैसे हम बोलते हैं कि हम स्कूल में जाते हैं तो पूरे बिल्कुल एक्यूरेट यूनिफॉर्म में होके जाते हैं, बिल्कुल टाई लगाकर, बेल्ट लगाकर और पॉलिश वॉलिश कर कर हम बिल्कुल टाइम पर पहुंचते हैं और टाइम पर ही निकलते हैं। तो हमने क्या बोला कि बिल्कुल इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस जो पार्ट कवर करेगा उसको हम क्या बोलेंगे, यूनिफॉर्म स्पीड। तो अगर डेफिनेशन बात करें, मान लो यहां राजू खड़ा है ए पॉइंट पर और बी पॉइंट पे खड़ा है काजू। हमने क्या बोला, स्टार्टिंग का जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर का है, अगला डिस्टेंस भी 10 मीटर, मीटर का है, थर्ड डिस्टेंस भी क्या है, 10 मीटर का है। इसको वो एक मिनट में तय करता है, इसको भी एक मिनट में तय करता है और इसको भी एक मिनट में तय करता है। मतलब distance covered in 1 minute. तो 10 मीटर को कवर करने में एक मिनट, अगले 10 को एक मिनट और अगले 10 को भी एक मिनट। तो सर ऐसा बोलना चाह रहे हो क्या कि इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है? This is called uniform. अगर ये जो 10 की बजाय 20 कर दूं और इसको 30 कर दूं, इसको 30 कर दूं, इसको 20 कर दूं, तो यूनिफॉर्म नहीं होगा। यूनिफॉर्म का क्या हो जाएगा, नॉन यूनिफॉर्म। उसमें क्या कर दिया हमने, डिस्टेंस चेंज कर दी और टाइम क्या है, सेम है, तो उसको क्या बोलेंगे, नॉन यूनिफॉर्म। तो यहीं पर क्लियर हो गया यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म। आओ जरा, then is said to be moving with uniform speed. Simple सी चीज है, इसमें कोई चक्कर वाली बात नहीं है। हमारे चांद सितारे क्या बोल रहे हैं, चेक करते हैं। When a particle moves continuously on a straight line with uniform speed, then the acceleration of the particle is zero. अब एक्सेलरेशन जो वर्ड है वो आपके लिए शायद नया नहीं होगा, पर एक्सेलरेशन एक्चुअली होता क्या है, change in velocity upon time की बात करता है। क्लियर है? तो हमने क्या बोला कि जहां strate लाइन की यूनिफॉर्म स्पीड की बात करोगे वहां एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अगर मोटी मोटी बात बोलें तो इतना बोलेंगे कि यूनिफॉर्म स्पीड के लिए एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होगी, ए बराबर क्या होगा, जीरो होगा। सिंपल सी बात है। पर इसमें एक ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट क्या होता है कि आप किसी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बात करते हो। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हम थर्ड चैप्टर में पढ़ेंगे, पर उसका एग्जाम्पल पढ़ना भी ज़रूरी है क्योंकि इसमें वो काम करता है।
अब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में पढ़ोगे स्पीड की वैल्यू तो उसमें कांस्टेंट रहती है, पर वेलोसिटी क्या होता है, चेंज होती रहती है। तो हम क्या बोलेंगे, उसमें एक्सेलरेशन की वैल्यू जीरो होगी या नहीं होगी? नहीं होगी, नॉर्मल सी बात है। चेक करते हैं, when a particle moves continuously in a curved path. अब देखो इस पार्ट को अगर मान लो यहां से काट देते हो तो ये पार्ट क्या है, कर्व्ड ही है। With uniform speed then acceleration of particle is non zero, मतलब जीरो नहीं होगा। Example, uniform circular motion is an acceleration या एक्सेलरेटेड मोशन, कुछ भी बोल सकते हो, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। तो हमने क्या बोला कि अगर आप STRAIGHT LINE की बात कर रहे हो और यूनिफॉर्म स्पीड की बात कर रहे हो then acceleration a equals to zero. अगर नहीं कर रहे तो हम क्या बोलेंगे, एक्सेलरेशन नॉन जीरो या जीरो नहीं होगा, जो भी बोल रहे हो। और बहुत अच्छा एग्जांपल याद रखना, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, हर बार NEET में इसके प्रश्न आता है, इससे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन से प्रश्न पूछा जाता है, पर वो हमारे थर्ड मतलब मोशन इन ए प्लेन की चर्चा है, उसमें हम करना स्टार्ट करेंगे। नॉन यूनिफॉर्म स्पीड, इसके बारे में हम यूनिफॉर्म में ही बात कर चुके हैं। नॉन यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है, जो यूनिफॉर्म स्पीड ना हो, ऐसा बोल दोगे क्या? हाँ तो बोल सकते हैं ऐसी बात, मतलब अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम की बात करें। डेफिनेशन बोलते हैं, क्या बोल रहा है, unequal distance in equal intervals of time is called non uniform speed. Clear है बात? क्लियर है? आओ पहला क्या बोल रहा है, when a particles move with non uniform speed then the acceleration of the particle is must be non zero. Uniform का मतलब था बराबर बराबर, टाइम भी और डिस्टेंस भी। नॉन यूनिफॉर्म का मतलब है अलग अलग। तो हमने क्या बोला, अगर उसमें अलग था तो उसमें वैल्यू क्या थी, नॉन जीरो। इसमें क्या बोल दिया, नॉन जीरो। तो दोनों वैल्यू रिलेट हो रही है ना, तो बात काम बढ़ना स्टार्ट हो सकता है। सिर्फ एक केस की बात करिए और यूनिफॉर्म केस की STRAIGHT LINE के लिए, उसमें क्या कर दिया था, एक्सेलरेशन को जीरो कर दिया था। आइए जरा यहां से जो आपकी कार्रवाई है ये बहुत इंपॉर्टेंस रखती है और यहीं से आपके क्वेश्चन बनने स्टार्ट होते हैं NEET के लिए, जिसका नाम है एवरेज स्पीड। चलो इसको थोड़ा सा तगड़े तरीके से पढ़ेंगे और लेक्चर जब जब चलता है, स्लाइड जब जब चलती हैं, उसके साथ साथ आप नोट्स बनाते रहिए, क्योंकि ये जो आपके नोट्स बनेंगे ये NEET के सबसे बेहतरीन नोट्स होंगे और आपके द्वारा बने, बनाए गए होंगे, तो इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी और आपको समझ आने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। स्टार्ट करते हैं average speed. The average speed of a particle for giving interval of time is defined ratio of total distance. तो सीधा एक बात बोलिए ना, इतना थ्योरी क्या ही पढ़ रहे हैं। वी एवरेज की बात करेंगे तो क्या बोलेंगे, total distance upon upon total time. तो कहने का मतलब क्या है, चाहे आप किसी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, किसी भी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, उस पॉइंट से लेकर जो आपका फाइनल पॉइंट होगा अपॉन में जितना टाइम आपने लिया है, एक घंटा, दो घंटा, चार घंटे, साठ मिनट, अस्सी मिनट, दो सौ अस्सी मिनट, कितना भी टाइम हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, उसको हम काट पीट करके वैल्यू निकाल लेंगे। क्लियर है चर्चा? तो क्या बोलेंगे, एवरेज स्पीड बराबर में total distance covered upon time taken या टोटल टाइम टेकन, एक ही बात है, कोई फर्क वाली बात नहीं है। तो क्या बोलेंगे, V average equals to delta S upon delta T. समझ आ गई? चलो नेक्स्ट देखते हैं आगे हमारे चांद सितारे। अब बोल रहा है a body covering different distances with different speeds. थोड़ा सा इसमें चेंज आ रहा है, वो चेंज को समझेंगे कैसे और कैसे होता है। Suppose a body covers distance S one, S two, S three, clear है? तो मतलब हम डिस्टेंसेस को जो शो कर रहे हैं, वैसे तो शायद पढ़ा भी होगा एस वन, एस टू और एस थ्री से डैश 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 जितना आपकी इच्छा है वहां तक ले सकते हैं, एस एन तक, जहां तक आपका पेन चलेगा और सही खत्म ना हो। विद स्पीड्स जो आएगी हमारी we one से लेकर वी एन तक, तो इसको अलग से मेंशन इसलिए किया जा रहा है ताकि नए हो, दिक्कत ना है आगे के लिए, और आगे आपको इसको मेंशन नहीं किया जाएगा क्योंकि इससे आप बिल्कुल फैमिलियर हो जाओगे। चलो आओ जरा, हम्म, ये क्या आ गया, हमारी स्पीड्स आ गई respectively, then its average speed will be. आओ चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, इसको ऊपर कर रहे हैं जी। हम्म, हमने बोला वी एवरेज की बात कर रहे हो तो हमने बोला S one, S two, S three कहां तक जाओगे, जहां तक पेन चले, T one, T two, T three, hmm, dash dash कहां तक, टी एन तक। क्लियर है चर्चा? चलो ये तो एवरेज की बात कर ली हमने। अब एक चीज इसमें चेंज कर सकते हैं कि यहां पर टी वन है, यहां पर टी टू है, यहां पर टी थ्री है। अब इस चीज चर्चा को हम कैसे बताते हैं, इसको ऊपर कर रहे हैं थोड़ा सा और। आओ, V average equals to S one plus S two plus S three plus dash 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 जहां तक जाना चाह रहे हो। अपॉन में क्या था, टी वन की वैल्यू क्या ली थी, टी वन को उधर भेज दिया और we one को नीचे ले आए। क्या हुआ, S one upon V one, S two upon V two और S three upon V three, dash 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 जहां तक हमारा पेन चले।
क्लियर है? चलो अब ये तो हमने केस बना दिया वी एवरेज के लिए, हमारा कोई चर्चा में दिक्कत नहीं आई। अगर इसमें सिर्फ दो ही केस को मेजर किया जाए, केस दो कैसे हो सकते हैं कि S1 और S2 को ही लिया जाए, तो उसके लिए हम क्या बात करेंगे, इसकी बात करेंगे। तीन की बात क्यों करेंगे जब फर्स्ट डिस्टेंस ही S1 है और सेकंड भी S2 है। फर्स्ट के लिए स्पीड क्या है, V1 है, और दूसरे के लिए क्या है, V2 है। थर्ड का क्या लेना देना, कोई लेना देना नहीं है। चलो चेक करते हैं, हमने ये निकाला, कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें, कोई प्रॉब्लम नहीं, no problem. S1, S2, S3, S1 upon V1, S2 upon V2, S3 upon V3, ठीक है, चर्चा में कोई दिक्कत नहीं। स्पेशल केस, अब इसको थोड़ा सा समझना जी, ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। If S1, S2, S, इसको हमने S मान लिया, अब सब कुछ भूल जाओ, इधर आ जाओ, चर्चाओं को भूलते हैं। हाँ, क्या निकाला है, वी एवरेज पूछा है ना, वी एवरेज हमारा आया था S1, S2, S3, dash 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 dash, और ये आया था, कितना आया था, हमने T1 की जगह पुट किया था तो लिखा था S1 upon V1, S2 upon V2, S3 upon V3, खचा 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 आज जहां लिख सकते हो, ठीक है। अब साफ साफ बोला गया स्पेशल केस में सिर्फ दो ही को चर्चा करनी है। S1 और S2 को कितना मान लिया हमने, S मान लिया। S1 कहाँ लिख रहे हो, क्या मानो, क्या लिखोगे, S plus S, पूरे को बाहर निकाला, क्या आएगा, S माना है तो हम क्या बोलेंगे, S निकालो बाहर, one upon V one plus one upon V two, समझ आ गया ना, दोनों में से S common आ गया, S को निकाल लिया बाहर। ऊपर कितना बना, ऊपर बना टू एस, नीचे कितना पड़ा है, S पड़ा है, one upon V one, one upon V two, काटो खचक खचक, कितना आएगा, ऊपर ले जाओ इसको, यह आएगा टू अपॉन में one upon V one, one upon V two. Clear चर्चा? अच्छा एलसीएम लो, we one we to कहाँ जाएगा, पलटी मार के ऊपर जाएगा, क्या आएगा, two V one V two upon में V one plus V two, ये हमारा आ जाएगा वी एवरेज। हमने केस क्या कवर किया था, केस कवर किया था S one S two equals to S. अब इस चर्चा को थोड़ा सा मैच कर लेते हैं, हमारा आंसर क्या आया, two V one V two upon में V one plus V two. ये देखिए जरा, बिल्कुल करेक्ट है। चर्चा समझ है, चर्चा समझ है। आओ अब इसमें क्या है, हमने S1 और S2 को S माना है। अभी कोई केस कुछ और मान सकता है, T1 की वैल्यू के लिए, T2 की वैल्यू के लिए, स्पीड की वैल्यू के लिए कुछ भी मान सकता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो दूसरा केस भी चेक करवा देते हैं, क्या बोला गया है। बोला गया है, इसको यहीं कवर कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। A body moving with different speeds in different time, इस दोनों को क्या कर देते हैं, गोला लगाते हैं ताकि काम बनना स्टार्ट हो जाए। Intervals, suppose a body travels with speed v1, v2, v3। अब देखो v1 distance क्या है, डिस्टेंस है हमारी S1, time क्या है T1, तो V1 T1 किसका वैल्यू आ जाएगा, S1 का। अनदर S2 क्या आएगा, V2 T2, then S3 क्या आएगा, V3 T3। चर्चा मानते हो? In time intervals T1 T2 T3, total distance travelled by V1 V2 V3 V3 सब कुछ कवर किया, V1 V2 plus V2 V2 T2 V3 T3, clear है? ये हमने बना लिया पहले से, देखो बढ़िया लग रहा है, ठीक है। उसके बाद कोई चर्चा में दिक्कत ही नहीं है। वी एवरेज की बात कर रहे हो, ऊपर हम डिस्टेंसेस की बात करते हैं। वी एवरेज क्या लिखते हैं बेटा, S one S two S three खचक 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 कहाँ तक लिखते हैं, बहुत दूर तक लिखते हैं। T one T two T three कहाँ तक लिखते हैं, खचक खचक आगे तक लिखते हैं। चलो उसके बाद हम क्या बोलते हैं, इसको हटाते हैं, हटता नहीं तो इसको लगाते हैं। चलो हटाया। अभी क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर सकते हैं एस वन की जगह ये वाली, एस टू की जगह ये वाली, थर्ड की जगह ये वाली। पर हम क्या करेंगे, केस अगर दो मेजर करना चाह रहे हो दो करो। तो हमने क्या बोला, T two T T one T three से लेकर टी एन तक हमने क्या बोला, टी बोला। अब एन तक लेंगे तो टाइम कितना हो जाएगा, एन टी तक लेंगे, ठीक है। तो सभी में से क्या निकाल दिया, कॉमन निकाल दिया टी, और हमारा जो टाइम है वो कितना है, एन टी। क्लियर है चर्चा, क्लियर है? तो टी से टी काटो, खड़क खड़क, और वी एवरेज क्या आ जाएगा, we one से लेकर वी एन तक अपॉन में एन। क्लियर है चर्चा, परेशानी थोड़ी है, ठीक है। दोनों केस समझ आ गए। दोनों केस एक्चुअली क्यों बनाए गए हैं, क्योंकि हमारा न्यूमेरिकल में ज़्यादा से ज़्यादा दो बॉडीज़ की बात करेगा, ए और बी की बात करेगा, या कोई कार और ट्रक की बात कर लेगा, या कार और बाइक की बात कर लेगा, इसके अलावा कोई बात नहीं। ऐसा नहीं है कि एक ट्रेन आ रही है, एक कार आ रही है, एक बस आ रही है, तीनों भिड़ गए तो क्या हो जाएगा, ऐसा क्वेश्चन नहीं आता NEET में। तो दो चर्चाओं की बात करेगा, उसमें हम सलटा देंगे। चलो अगला है इंस्टेंटेनियस स्पीड। ये हमने ये ये, ये जो टॉपिक है ये हमने दो तीन बार चर्चा किया हुआ है। अब याद करो वो बातें जब हमने डिफ्रेंसिएशन पढ़ा था, याद आया? तो डिफ्रेंसिएशन में क्या बोला था, इंस्टेंट, किसी भी इंस्टेंट पॉइंट की बात करते थे। तो उस इंस्टेंट पॉइंट के लिए हमने क्या बोला था, वैल्यूज को क्या कर दो, बहुत स्मॉल कर दो। क्लियर है? और स्मॉल के लिए हमने बोला था physics में क्या लगाते हैं, लिमिट। आओ जरा, it is the speed of a particle at a particular instant of a time. क्या लिखा हुआ है पीले शब्दों में, पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम। तो ये, ये येलो वर्ड्स है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप भी हाईलाइट किए करें। तो क्या बोलेंगे, v equals to D S upon D T या delta S upon delta T, जिसकी लिमिट लगाएंगे हम कितनी, डेल्टा टी से लिमिट क्या आएगा, डेल्टा टी से जीरो तक delta S upon delta T. अब चर्चाओं में थोड़ा ट्विस्ट है, क्या ट्विस्ट है कि वहां पर x टेंस टू जीरो था पर यहाँ t tends to zero था, तो फर्क है। यहाँ पर टाइम की बात की जा रही थी, वहां किसी पोजीशन के लिए कुछ बात कर रहे थे। क्लियर है? क्लियर है चर्चा? चलो अब ये था हमारा स्पीड का सारा पार्ट। अब हमारा आएगा धड़ाधम न्यूमेरिकल। चलो इसमें चर्चा बनानी जरूरी है और इसमें काम करना बहुत जरूरी है। चलो आओ देखते हैं। पहला एग्जाम्पल बिल्कुल तरीके से, आराम से, तसल्ली से पढ़ेंगे, उसके बाद काम करना स्टार्ट करेंगे। बोला गया है बॉडी ट्रेवल फ्रॉम ए, इसको थोड़ा नीचे करिए, हाँ बोलिए sir, A to B 40 meter per second and from B to A at 60 meter per second. Calculate the average speed. सुनिए जी, कोई दो पॉइंट ए बी लिया है, राजू काजू ले लो, राजू ए पे खड़ा है, काजू जो है वो बी पर खड़ा है, काजू बादाम। आओ पहले ए से बी पर कितनी स्पीड से आता है, 40 मीटर पर सेकंड। लो पहले लगाओ 40 मीटर पर सेकंड। दूसरा आते वक्त कितने पे आता है, 60, जल्दबाजी में होता है। चलो बोला क्या गया है, एवरेज स्पीड फाइंड कीजिए, एवरेज स्पीड फाइंड कीजिए। आओ करते हैं। फॉर्मूला आता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ऐसे लिख दो सीधा, D I S T N C, distance upon time. अब सही है, ठीक है सर। अगर इन दोनों वैल्यूज को पता लग जाए तो काम बिल्कुल, जिंदगी बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगी। आओ करते हैं तंदुरुस्त। चलो सबसे पहले हम टोटल टाइम देखते हैं कितना आएगा। टोटल टाइम इस चर्चा में कुछ दिख रहा है, टाइम को इधर भेज दिया तो डिस्टेंस अपॉन क्या आ जाएगा, स्पीड आ जाएगा। स्पीड पहले कितनी है 40, दूसरी टाइम कितनी है 60। डिस्टेंस क्या बोल रहा है, ए बी है, और दूसरी टाइम क्या है, बी है। तो पहले टाइम देखते हैं, पहले टाइम है ए बी, पहले टाइम कितनी है 40, दूसरे टाइम कितनी है बी ए अपॉन 60। इस चर्चा में कुछ प्रॉब्लम है तो काम अभी पूछना स्टार्ट करना, नहीं तो काम बनना खराब हो जाएगा। कहने का मतलब जब राजू से काजू के पास पहुंचता है तब तो 40 की स्पीड जाता है, और जब बी से ए की तरफ आता है, मतलब काजू से राजू की तरफ आता है, तब क्या होता है, 60 की स्पीड होती है। यहां तक समझ आ गया। तो हमने क्या किया, टेक्निकली टी की वैल्यू क्या निकाली, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। चर्चा समझ आ रही है? तो डिस्टेंस क्या है, पहले ए बी है, फिर क्या है, बी है। चलो इसमें कुछ कार्रवाई करते हैं। ए बी कितना आएगा, one upon forty plus one upon sixty. Then देन क्या आंसर निकालो, और क्या कितना आएगा 240, काट पीट करो कितना आएगा, आओ 6 प्लस कितना आएगा 4 आएगा, यही आ रहा है। तो वैल्यू क्या आएगी ए बी अपॉन 24। अब ये क्या आया है, ये तो टाइम आया है, वो भी कौन सा, पूरा टोटल टाइम आया है। पूछा क्या है, एवरेज स्पीड। चलो चर्चाएं इसको हटाएं थोड़ा सा, चलो फिर हम क्रॉस चेक कर लेंगे हमारे आंसर से। अच्छा ये हमारे पास आया बेटा टाइम टोटल, वो भी टी। तो स्पीड क्या आएगा, वी एवरेज, डिस्टेंस कितनी थी, ए बी और ए बी कितने हो गए, two A B, two A B upon, ऐसे मत लिखिए परेशानी होगी, A B plus A B या बी ए लिख दो, एक ही बात है, फर्क थोड़ी पड़ेगा उससे। टाइम कितना है, ए बी अपॉन 24, तो वी एवरेज की बात करेंगे कितना आएगा, two A B upon A B into twenty four, काटो खचा कितना आएगा 48, किसमें दिया हुआ है, मीटर पर सेकंड। आंसर खचक करके आंसर लेके 4 नंबर लेके निकलो आगे, 48 मीटर पर सेकंड, खत्म। क्लियर है चर्चा? थोड़ा देखते हैं वापस से इसको। हाँ अब देखिए, a body travels A to B 40, B to A 60, बस एवरेज स्पीड कितना आ रहा है 48। क्रॉस चेक करें, करो आओ। Total time taken B to A to B क्या है, टी वन टी टू कितना आ रहा है, ए बी अपॉन 24। ऐसे ही चर्चा में करा था, ऐसे ही करा था, ठीक बात है। तो वन ए बी कॉमन लिया, कितना आया इसका निकाला एलसीएम निकाल के one A B upon twenty four आया। उसके बाद ये हमारा टोटल डिस्टेंस ए बी से बी ए और कितना आया टू ए बी आ गया। तो एवरेज स्पीड कितना आएगा टू ए बी अपॉन में टोटल टाइम कितना आया था ए बी अपॉन चौबीस, मतलब 48 मीटर पर सेकेंड। करेक्ट आंसर है। एक एक न्यूमेरिकल की लैंग्वेज को जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार नई चीज़ सीखने को मिलती है। तो पढ़ना है न्यूमेरिकल को बारी बारी, चाहे आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हैं या किसी भी किताब से, किसी भी चीज़ से पढ़ रहे हैं, चाहे आप कोई पेज लेके पढ़ रहे हैं, चाहे आप स्लाइड से पढ़ रहे हैं। आओ ज़रा सेकंड एग्जाम्पल क्या बोल रहा है, कुछ नहीं बोला सर, दिख रहा है सिर्फ, आओ बुलवाते हैं इससे। On a 60 kilometre track a train travel the first 30 kilometre with a uniform speed of 30 kilometre per hour. How fast must the train travel the next 30 kilometre so as the average 40 kilometre per hour for the entire trip. तो कहने का मतलब क्या है, साफ-साफ चर्चा में बोला जा रहा है कि पूरी जब ट्रेन चलती है वो कितना 60 मीटर का ट्रैक ले रहा है, उसके बाद फर्स्ट जो 30 किलोमीटर है उसमें यूनिफॉर्म स्पीड की बात कर रहा है। एक्सेलरेशन में एक्सेलरेशन कहीं नहीं आएगा अभी, क्योंकि हमने चर्चा करी नहीं उसकी, तो क्वेश्चन करने का कुछ मतलब नहीं है। फिर बोल रहा है 30 किलोमीटर पर आवर ये उसकी फर्स्ट स्पीड है, How much the train travel the next 30 kilometre, मतलब फाइंड क्या करना है technically V two to average, V average की बात भी कर ली। अरे कुछ पूछा ही नहीं, पूछा क्या है, जो चीज़ें गिवन है उसको लिखना स्टार्ट करो और उसके बाद काम करना स्टार्ट करो। यूनिफॉर्म की बात कर रहा है, मान लो S one S two, S बराबर कितना दिया है, 30 दिया हुआ है, किलोमीटर में है तो किलोमीटर लिख के नक्की करें। वी एवरेज की बात कर रहा है, वी एवरेज कितना दिया अपने को, 40 किलोमीटर पर आवर खड़क। We one कितना दिया हुआ है, 30 दिया हुआ है, और we to क्या है, फाइंड करना है। क्या करना है, फाइंड करना है। ठीक है, बात कर लोगे, चलो करके देखते हैं। इसमें देखा है, चेक करते हैं, S one S two S की वैल्यू कितनी है, 30, we one की वैल्यू 30, we to की वैल्यू और वी एवरेज की वैल्यू 40, और फाइंड क्या करना है, वी एवरेज फाइंड करना है। चर्चाएं वैसी रहेंगी। वी एवरेज की वैल्यू जब करते हैं, डिस्टेंस अपॉन क्या आएगा, टाइम आएगा। वी एवरेज का मतलब डिस्टेंस एस प्लस एस, ऐसे कैसे हटाओ, लो लो हटा देते हैं, ऐसे गुस्सा का है हो रहे हो, लो। अब देखो पहली स्पीड मतलब पहली डिस्टेंस और दूसरी डिस्टेंस, दोनों डिस्टेंस कवर करेगा। चलो सर एस वन और एस टू लिखो ना, हाँ ठीक, अभी याद आया तो अब लिख दिया, लो अभी परेशानी नहीं करेंगे। अच्छा इसको हमने क्या माना है, एस वन एस टू की वैल्यू कितनी है, 30 दी है, और हमने एस मान लिया तो एस मान के कर लेते हैं। इसको लिखा two S, S plus S two S हो गया ना। टी वन की वैल्यू मानते हो distance upon, distance upon speed, distance कितनी है, एस है, स्पीड कितनी है, पहली कितनी है, पहली दी है सर 40, 40 नहीं 30, हाँ पहली कितनी है, 30 है, तो 30 लिखिए, 30 लिख रहे थे क्या, पहली है 30। सर दूसरी जो है वो तो वी दी हुई है, वो कितनी दी हुई है, वी दी हुई है, मतलब उसकी we to, we to लिख दें, वी तो हमें पता है। बराबर में एवरेज कितनी दी हुई है सर, एवरेज दी है 40। लो जी कार्रवाई जो करनी है करो, आंसर आ जाएगा मिनट में। इक्वेशन बनने के बाद तो हम क्रांतिकारी हो जाते हैं। आओ इसको हटाएं, हाँ लो एलसीएम एलसीएम लो, क्या आएगा, हटा दें इसको भी। 40 इक्वल्स टू टू एस, नीचे निकालो एस, निकाला वन अपॉन थर्टी, इसकी वैल्यू 30 है ना we one की वैल्यू, और दूसरे की वैल्यू कितनी गिवन है, फाइंड करनी है। ये ज़्यादा लाड साहब है क्या, इसको भी निकालो ना। आओ कितना आएगा, 40 Forty two one upon thirty plus one upon V two. चर्चाएं देखो बराबर आ रही हैं। अच्छा, इसने क्या लिया है, we one और we to को अभी तक काट पीट ही नहीं करी, तो हम काट पीट नहीं करेंगे तो भी यही आएगा, इसका वैल्यू जो आएगा चेक करते हैं हम कैसे निकाला है। चलो वैल्यूज पुट करना स्टार्ट करते हैं। हम्म, ऊपर ले जा रहे हैं इसको। चलो इसको करो फोर्टी टू, ये आएगा एलसीएम थर्टी वी टू, ये कितना आएगा we to और ये कितना आएगा थर्टी। पलटी मार के कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। आओ कितना आएगा forty two into thirty into V two upon में वी टू प्लस थर्टी। करो मल्टीप्लाई फोर्टी वी टू, इतना परेशान काहे हो रहे हो, काटो इसको, कितना आएगा ट्वेंटी। अब मल्टीप्लाई करो, जीरो से जीरो हटाओ इसका, आप काटो पिटो, कितना आएगा टू का मल्टीप्लाई करो two V two equals plus plus sixty equals to three V two. तो ये क्या आ जाएगा, इधर इधर भेजो उसको, तो we to की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, यहाँ ऐसे लिखो ऐसे लिखो थ्री वी टू, इधर भेजोगे तो कितना आएगा टू वी टू इक्वल्स टू क्या चल रहा है सिक्सटी, तो we to का वैल्यू कितना आया सिक्सटी। गिवन किस में है हमें, गिवन है सर किलोमीटर पर आवर में गिवन है, तो हमारा दुस्साहस नहीं बनेगा कि हम इसको किसी और में चेंज कर सकें। We to की वैल्यू कितनी आ रही है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। चर्चाओं में कहीं दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कैलकुलेशन आपके तरीके से कर सकते हैं, हम अपने तरीके से करेंगे। आपकी इच्छा है तो एलसीएम लेके करें, अगर आपकी इच्छा है तो एस मान के करें, आपकी इच्छा है तो वी वन मान के करें। ये तो इच्छा पे डिपेंड करेगा कि उस टाइम कैसे करना है। आओ ज़रा इसको क्रॉस चेक करवा देते हैं। हमारा वैल्यू है sixty kilometre per hour V two का वैल्यू, और इसका भी कितना है सिक्सटी, तो दिशा बिल्कुल सही जा रही है। चलो आओ, क्लियर है, चर्चाओं को देखते हैं इसने कैसे किया है। आओ ज़रा, इसने एस वन एस टू को एस पहले ही हमने डिफाइन कर लिया था, ये एस मान लिया था, इसने वी वन वी टू का वैल्यू नहीं पुट किया और हमने वैल्यू पुट करके कर लिया। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ज़्यादा वक्त नहीं लगता, सिर्फ एक दस सेकंड का फर्क आया था। Two S upon S one upon V one, one upon V two. अब ये जो चर्चा है आपको मैंने पहले जो चांद सितारे पढ़ाए थे उसमें आई थी, पहला जो हमने एस वन एस टू का केस लिया था उसमें हमने कवर करा था। तो ये जो वैल्यू है टू पॉइंट्स के लिए इंपॉर्टेंस रखती है, तभी बताया था। तो two V one V two upon V one plus V two, clear है। तो इसका वैल्यू बराबर है, कान कहीं से भी पकड़ो वैल्यू बिल्कुल बराबर आई है। कितनी आई है, साठ आई है। ऊपर से मल्टीप्लाई किया और आंसर निकाला। इस चर्चा को वापस थोड़ा बता देते हैं हमारी वाली चर्चा को, ताकि परेशानी ना आए जी।
ठीक है, हमने क्या रखा था, हाँ ये रहा, हमने रखा था वन अपॉन एस को बाहर निकाल के one upon V one plus one upon V two. अच्छा काट पीट करी, कितना आया one upon thirty plus one upon V two. अच्छा ऊपर करो सर इसको, लो सर ऊपर करते हैं बेटा, आओ forty two upon V two three V two, इसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया और इसके बाद हमारा जो वैल्यू आया two V two plus sixty, इसको इधर ले जाओ तो we to में से थ्री we to में से we to जाएगा, कितना बचेगा we to, जिसकी वैल्यू कितनी आई साठ, बराबर है। चलो ठीक बात है, आगे चेक करते हैं बेटा। चलो नेक्स्ट एग्जांपल है, बोला गया है a body covers one third of its journey with speed u, next one third with speed v, and the last one third speed is w. Calculate the average speed of the body during entire journey. थोड़ा क्वेश्चन अच्छा है और इसी तरह से NEET में भी प्रश्न पूछे जाते हैं इस टाइप से। क्वेश्चन में पूछा गया है कवर कर रहा है एक वन थर्ड, फिर वन थर्ड, फिर वन थर्ड, मतलब तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। अगर सर इसको ऐसा बोला जाए कि एक बटा तीन plus one by three, one by three और a one plus one plus one कितना होगा थ्री बाई थ्री मतलब वन, तो काम बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। अब वन की जगह क्या ले सकते हो, अगर आपको किसी क्वेश्चन में दिया जाए तो वन की जगह आप एस ले सकते हो, S upon three, S upon three, S upon three. S क्या हो जाएगा, डिस्टेंस की बात करेगा, थर्ड उसकी बात करेगा, टाइम वाइम की बात करना या स्पीड की बात करना तो भी कवर कर देगा। वो डिपेंड करता है क्वेश्चन पे, क्वेश्चन हमसे कैसा चर्चा करना चाह रहा है। आओ अब इस क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं और बहुत सुंदर क्वेश्चन है। आओ, सुंदर तो गाय का, इसमें कैसा फूल लगे हुए हैं। आओ, बोला है कि फर्स्ट जर्नी की बात कर रहे हैं, मतलब फर्स्ट कवर करेगा मान लो एक्स, ऐसे बोला डिस्टेंस पहला एक्स कवर करेगा, दूसरा भी एक्स कर लेगा और थर्ड भी एक्स कर लेगा, ऐसा मानते हैं, एक्स में कर लेते हैं, एस में बहुत कर लिया एग्जाम्पल। तो मैंने बोला कि टोटल डिस्टेंस कवर करेगा वो कितनी करेगा, थ्री एक्स करेगा, मानते हैं ऐसे, चर्चा में मानने में कोई पैसे नहीं लग रहे। अच्छा, उसके बाद हमने बोला speed equals to distance upon time. Distance first third में कितना कर रहा है एक्स, और स्पीड कितनी है यू है, तो टाइम हमारा क्या आएगा टी वन के लिए, डिस्टेंस कितनी है एक्स अपॉन यू. अरे यू बनाओ ना, फोर क्यों बना रहे हो सर, हम थोड़ी बना रहे हैं, आप बना रहे हो, हटा भी रहे हैं सर, ये लो आ जाओ, आओ रे, मानते हो मानते हो, मानना पड़ेगा। सेकंड जो है वो एक्स रहेगा, एक्स अपॉन we, third जो है x upon W. Total time कैसे कवर करोगे, one upon U, one upon V, one plus W. X क्या निकाल दोगे, बाहर निकाल दोगे। पॉज करो, करना स्टार्ट करो, काम बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं जी, आओ।
पहले करेंगे इसको साइड में, लीजिए थोड़ा सा नीचे कीजिए। चलो माना x कितना हो जाएगा, डिस्टेंस कितनी मानी है, थ्री एक्स मानी है। क्लियर है चर्चा। अब चर्चा में क्या था, टोटल टाइम अलग अलग नहीं निकालेंगे, सीधा एक टाइम में कवर करेंगे, चर्चा का टाइम भी बचेगा और काम भी बढ़ना स्टार्ट होगा। फर्स्ट के लिए हमने बोला था u, second के लिए हमने बोला v, third के लिए हमने बोला w। हमने नहीं, क्वेश्चन ने बोला है इसलिए लिखा है ऐसा, समझे बराबर। चलो u, v और w। अब पूछा है, ये हमने निकाला टोटल टाइम। हमारी चर्चा का हिस्सा क्या रहता है, distance upon total time taken. तो टोटल टाइम की जगह टाइम लिख दोगे तो दिक्कत थोड़ी है कोई, नहीं दिक्कत। आओ डिस्टेंस कितनी मानी है, थ्री एक्स मानी है। लो आओ थ्री एक्स अपॉन में total time x upon u, x upon v, x upon w, खत्म। ये v क्या है, क्या किसकी बात कर रहा है, एवरेज की बात कर रहा है। करो ऊपर इसको, आओ वी एवरेज क्या बोलेगा, ये तो क्या बोलेगा, ये तो हम लिख रहे हैं, ये बोलेगा अभी। देखो one upon u, one upon v plus one upon w, कितना आया है जी, एक्स एक्स काटो, वी एवरेज की बात करना स्टार्ट कर रहे हैं, इधर लिख दे, दिखेगा, आओ जरा क्या आएगा, V average equals to three, LCM low, U V W का क्या आएगा, यू वी डब्ल्यू, तीनों ही आ जाएंगे, पर ये कॉमा नहीं आएगा, ओ ब्रैकेट नहीं आएगा, ठीक है। आओ जरा काटो बोलो, यू से काटेंगे तो किस पीछे क्या रह जाएगा, वी डब्ल्यू प्लस वी से काटेंगे पीछे क्या रह जाएगा, यू डब्ल्यू, और अगर डब्ल्यू से काटेंगे पीछे क्या रह जाएगा, युवराज सिंह, यू वी. चलो आओ पलटी मराओ ऊपर, कितना आएगा, आओ वी एवरेज का वैल्यू चेक करते हैं, इसको हटाओ, वी एवरेज कितना आएगा, three U V W upon में U V plus U W plus V W. चर्चाएं बराबर हैं, चेक करते हैं। फाइनल एवरेज स्पीड क्या आ रही है बेटा, वी एवरेज बराबर में आ रहा है, हाँ वी एवरेज आ रहा है three U V W, U V plus U W plus V W. ये आगे पीछे शफल भी हो सकता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किया क्या, कुछ नहीं किया। क्वेश्चन पढ़ते हैं वापस से, बोल रहा है साफ साफ कि वन थर्ड पार्ट कवर कर रहा है, और वन थर्ड जो पार्ट है यू की स्पीड से, फिर वी की स्पीड से और फिर डब्ल्यू की स्पीड से कवर कर रहा है। किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चेक करते हैं कितना आया, हमारा वैल्यू है थ्री यू वी डब्ल्यू, ये हमारा आंसर है जी। इसको टिक कर लो, चाहे लाल पेन से लिख दें, लो आंसर क्या आया हमारा, ये आया बस। Three U V W U V, ये आया three U V W U V V W U W, U V V W U W. आगे पीछे हो जाए कोई दिक्कत नहीं है जी। एक प्लस तीन प्लस पाँच कर लो, पाँच प्लस एक प्लस तीन कर लो, फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, वैल्यू उतनी ही आएगी आठ। क्लियर है? नो जो भी आ रही है आठ नौ जो भी आएगी। आओ जी NEET के प्रश्न करने स्टार्ट करते हैं। 1991 में आया हुआ है। चर्चाएं देखना, क्वेश्चन रिलेट कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे, किससे, जो हम कर रहे हैं। अगर हम उससे रिलेट कर पा रहे हैं तो चर्चाएं बड़ी सुंदर चल रही हैं। आओ, ए कार मूव्स द डिस्टेंस, थोड़ा नीचे कीजिए जिसको, हाँ आइए जरा। A car moves the distance of 200 metre. Question को बढ़िया तरीके से पढ़ना ताकि काम बढ़ना स्टार्ट हो। It covers the first half, मतलब फर्स्ट हाफ मतलब 100 मीटर दिया है तो 100 मीटर की बात कर रहा है। Of the distance at speed, पहले तो चल रहा है 40 की स्पीड से, और सेकंड जो हाफ है उसकी स्पीड दे दी v, मतलब टेक्निकली क्या फाइंड करना है, उस v की मतलब सेकंड स्पीड फाइंड करनी है। तो ऐसा क्वेश्चन करके आ चुके हो क्या? बिल्कुल की है। The average speed is 48 kilometre per hour, the value of v is, उसमें कितनी गिवन थी? 40 गिवन थी। कहां दिक्कत आ रही है? आओ जरा, इससे बाहर क्वेश्चन बनेगा ही नहीं। पहला ऑप्शन है 56, 60, 50 और 48। क्लियर है? अच्छा, बोल रहा है कार डिस्टेंस 200 मीटर है। डेफिनेटली पता लग गया कि टोटल टाइम की वैल्यू पता लग जाए, टोटल डिस्टेंस पता है, उसके बाद काम बन जाएगा। आओ जरा, आपको, आपको ये जो जड़ी बूटी मिली हुई है ना, एवरेज वाली, एवरेज वाली, वी एवरेज वाली, डिस्टेंस अपॉन टाइम, इसमें अगर ये दोनों वैल्यू आपको पता लग जाए ना तो जिंदगी में सुख ही सुख है। आओ सुख देते हैं तुम्हारे, आ जाओ, हटाएं इसको, हटाओ और इसको, तीनों ऑप्शन सही थोड़ी होंगे। चलो, पहला बोला है कि डिस्टेंस कितना दिया, 200 मीटर दिया है। फर्स्ट हाफ मतलब 100 की बात कर रहा है, स्पीड कितनी है 40। सीधा करना स्टार्ट करें, टोटल टाइम लिखने की जरूरत है, चलो लिख देते हैं ताकि चर्चाओं में दिक्कत ना आए। टोटल टाइम का मतलब क्या हो गया, स्पीड को गाओ लाओ नीचे लेके आओ, ऊपर क्या रहेगी, डिस्टेंस रहेगी। तो पहले कितना, पहला 100 की जब बात कर रहा है तब आ रहा है 40 की बात कर रहा है, और जब दूसरे 100 की बात कर रहा है तब वी की बात कर रहा है। इस चर्चा में अगर दिक्कत है तो दिक्कत आपको होनी नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसे हमने 3-4 सवाल कर चुके हैं। अगर दिक्कत है तो रिवर्स करना स्टार्ट कीजिए तो काम बढ़ना स्टार्ट होगा। चलो आओ, बड़े आराम से करेंगे और बड़े तसल्ली से काम करना स्टार्ट करेंगे। चलो वी एवरेज की बात करेंगे, बिल्कुल आराम से आइए।
डिस्टेंस 200 गिवन है, साफ साफ चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है, पहली लाइन में बोल चुका है। टोटल टाइम कितना है? 100 अपॉन 40। दूसरा टाइम कितना है? 100 अपॉन वी, मानते हो? चलो वी एवरेज की वैल्यू कितनी है? 48। कितनी है? 48। ये कितना है? 200। नीचे कुछ दिख रहा है, कॉमन दिख रहा है सर? 100, आओ निकालो, 1 अपॉन 40 प्लस 1 अपॉन वी करो ऊपर इसको, ऑप्शन दिख रहे हैं। चलो 48 खचक खचक कटा, कितना आएगा? 2, 1 अपॉन 40 प्लस 1 अपॉन वी। चर्चा में दिक्कत थोड़ी है। अब तो क्या करना है, एलसीएम लेना है और क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। इसको काटो, कितना आएगा? 24 आएगा। कितना आएगा? 24 आएगा। तो हमारे पास वैल्यू क्या आ रही है? 24 अपॉन 1 इक्वल्स टू 1 अपॉन कितना है? 1 अपॉन 40 प्लस 1 अपॉन वी। क्लियर है चर्चा? आओ अब इस चर्चा में आप इसको सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हो या इसकी पलटी मिला सकते हो। पलटी मिलाओगे तो भी काम बन जाएगा। चलो पर एलसीएम लेकर कर देते हैं। 24 इक्वल्स टू 1 अपॉन ये कितना आएगा? 40 वी। कितना आएगा? 40 वी। काट पीट करें, चलो करते हैं। कितना आएगा? 40। ये पलटी कहाँ मार के ऊपर जाएगा? चलो ऊपर जाएगा तो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं। कितना आएगा? 20, काहे कर रहे हो? 24 इक्वल्स टू 40 वी अपॉन में वी प्लस 40, है ना। चलो करो, 24 वी प्लस कितना आएगा? 0, मल्टीप्लाई करो, 24 इंटू 4 कितना होता है? 96 होता है क्या? हाँ 96। कितना आ जाएगा? 960 आ जाएगा। बराबर में क्या चल रहा है? 40 वी चल रहा है। हटाओ रे, बेइज्जती हो रही है, हट, हटा दिया। हाँ 960 इक्वल्स टू आएगा 40 वी माइनस 24, ठीक है। कितना आ रहा है? ये आ रहा है 6 और ये 10, 16 वी। ये कितना आ रहा है? 960। कट रहा है क्या? काटो इसको, 2 से काटो, कितना आएगा? 480। ये कितना आएगा? ये 8 आएगा। ये कितना आएगा? 4 आएगा। ये कितना आएगा? 4 से काटा ये, सॉरी 4 से काटो ना इसको। हाँ ये कितना आएगा? 2 वी आएगा। ये कितना आएगा? ये आएगा 120। वी की वैल्यू आ रही है जी बेटा 60। वी की वैल्यू आ रही है 60। 60 किलोमीटर पर आर आ रही है, हाँ 60 किलोमीटर पर आर आई है। जो चर्चा में मिला है उसी को लिखेंगे, मीटर पर सेकंड में चेंज नहीं करेंगे क्योंकि इतनी तकलीफें कहाँ मिली हैं, अभी तो अभी आराम से चल रहा है काम। कितना आ रहा है? Option number B is correct. Question वापस बताएं, लो जरा देखो जरा, कई बच्चों ने कर भी लिया होगा, उसको बहुत बहुत बधाई। आओ जरा, साफ साफ बोला गया है चर्चा में फर्स्ट हाफ जो कवर कर रहा है वो 40 की स्पीड है, सेकंड हाफ के लिए हमें फाइंड करना है। इतना सा क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन बता के आ चुके हैं, उसका वैल्यू भी सिर्फ 60 ही आया था ना, तो कहाँ दिक्कत है। क्वेश्चन अलग था पर उसकी एवरेज स्पीड कितनी दी हुई थी, 40 दी हुई थी, क्वेश्चन अलग था। कहने का मतलब जो क्लास में क्वेश्चन चल रहे हैं वो NEET में क्वेश्चन आते हैं, तो साथ बनाए रखें। आइए जरा, क्लियर है? ये तो काट पीट किया, ये तो हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चर्चाओं की दिक्कत इसलिए ना आए कि एलसीएम में कहीं दिक्कत कर दो, कैलकुलेशन मिस्टेक कभी नहीं होनी चाहिए। आओ जरा हमारा इसमें देखते हैं, इसमें कैसे किया है। इसमें इसने किया है 48 200 एलसीएम लिया, काट पीट करी, कितना आया, इसने उस, उस पूरे पावर को पलटी मारा दी, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने एलसीएम लेके कर लिया। तो टेक्निकली हमारी वी की वैल्यू कितनी आई है, 60 आई है, इसकी भी कितनी आई है, 60 आई है। तो वैल्यू सही आने के आनी चाहिए, तरीका कोई मर्जी होना चाहिए, नंबर आने चाहिए, बस सीधी सी बात है। आइए जरा एग्जाम्पल नंबर 5 चेक करते हैं जी। एग्जाम्पल नंबर 5 में क्या गिवन है, बोला गया है 1991 में आया हुआ ये भी, bus travelling the first one third distance at a speed of 10 kilometre per hour, the next one third at 20 kilometre per hour, at last one third 60 kilometre per hour. देखिए जी, याद कीजिए वो पुराना वर्ड यू वी डब्ल्यू वाला, थ्री एक्स स्पीड मान के किया था, यू वी डब्ल्यू के लिए टोटल टाइम फाइंड किया था, सेम वही क्वेश्चन है, बस इसमें क्या कर दी, वैल्यू पुट कर दी। वो क्वेश्चन क्लास में किया था, ये क्वेश्चन NEET में आया हुआ है, कहाँ दिक्कत आ रही है। The average speed of the bus is, तो दिक्कत कहीं आनी नहीं चाहिए। मैंने आपको क्या बोला है, वी एवरेज पता याद रखिए, डिस्टेंस अपॉन टाइम, खचक काम हो जाएगा, कहीं दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है? अच्छा, बोला है चर्चा में कि वन थर्ड डिस्टेंस जो कवर कर रहा है वो 10 से कर रहा है, मतलब सर अगर डिस्टेंस आप मान ले एस है, टोटल डिस्टेंस कितनी मान लेते हैं, एस है मान लो, S one S two S three करने की जरूरत नहीं रहेगी, टोटल डिस्टेंस कितनी मान ली, एस मान ली, तो मतलब हमने बोला कि एस बाई थ्री जो है वो कवर कितने में कर रहा है, 10 में कर रहा है। अगला वन थर्ड जो कवर करेगा वो किसमें करेगा, 20 में कर रहा है। और अगला जो वन थर्ड कर रहा है वो कितने में कर रहा है, 60 में कर रहा है। इसमें कोई परेशानी है क्या? कहाँ ही परेशानी होगी? डिस्टेंस कितना है, S by three, time find करना है, चलो टाइम फाइंड करते हैं, हटाएं लगाएं हटाओ, अरे हट, हम्म, टोटल टाइम देखो नॉर्मली पर्टिकुलर टाइम के लिए दो वैल्यूज की बात करते हैं, अगर तीन की बात करें तो चर्चाओं में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो क्या बोलेंगे, T one plus T two, अरे ये क्यों लिख रहे हो, सीधा लिखो ना सर, लो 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 आओ। अच्छा टोटल डिस्टेंस कितनी मानी है, एस मानी है, तो हम क्या बोलेंगे, टोटल टाइम के लिए डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, डिस्टेंस कितनी है, S by three first half के लिए, फर्स्ट थर्ड के लिए, अपॉन में स्पीड 10, सेकंड के लिए ट्वेंटी। और थर्ड के लिए, थर्ड के लिए हाँ आइए, एस बाई थ्री अपॉन कितना दिया हुआ है, सिक्सटी। लो अब दिख रहा है, विजिबल है। चलो ये टोटल टाइम की बात कर रहा है, मतलब S upon thirty, S upon sixty plus S upon one eighty, this is the total time. आप इसको T one plus T two plus T three भी लिख सकते हैं, आपकी इच्छा है तो टोटल टाइम भी लिख सकते हैं, आपकी इच्छा है तो ना भी लिखो, आपने तो ऑप्शन ही तो टिक करना है, ठीक है। आओ जरा, तो ये हमने बात करी S one S two S three की, ठीक है। हमारी वैल्यू आई टोटल टाइम के लिए S upon thirty, S upon sixty, S upon one eighty. पूछा क्या है, एवरेज, वी एवरेज पूछा है, डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम। अब ऐसे मत लिखना टोटल डिस्टेंस टेकन टू, ये फायदा नहीं उसका, फर्क ही नहीं पड़ता उसको, उससे फर्क इससे पड़ेगा कि आपका ओएमआर शीट में गोला कौन सा भरा हुआ है। चलो आओ, डिस्टेंस कितनी मानी है, टोटल एस मानी है, इसमें कितना लिखेंगे एस अपॉन थर्टी, इसमें कितना लिखेंगे एक्स अपॉन सिक्सटी, इसमें लिखेंगे S upon one eighty. Clear है? चलो चर्चाएं क्लियर है। वी एवरेज की बात करें, यहां लिख दें, विजिबल है। चलो वी एवरेज की बात करेंगे, एस नीचे से एस कॉमन निकालिए, one upon thirty, one upon sixty और वन अपॉन वन एटी। काटो खचक खचक, कितना आएगा, यहाँ तक चेक करते हैं पहले। वी एवरेज के लिए हमने क्या बोला, one upon thirty plus one upon कितना आएगा, sixty, one upon one eighty. Check करते हैं, इसने यहीं पर इसको एस अपॉन एटीन कर दिया, कहीं दिक्कत थोड़ी है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो हमारा वैल्यू क्या आया था इसको चेक करते हैं, ऊपर करें इसको, आओ करते हैं। चलो वी एवरेज क्या निकालोगे, आएगा एलसीएम देखते हैं, वन अपॉन वन एटी आ गया, कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है, फिर आ रहा है थ्री आ रहा है और फिर आ रहा है वन आ रहा है। तो वी एवरेज एक वन एटी जो आएगा वो पलटी मार के कहाँ पहुँचेगा, ऊपर जाएगा, कितना आएगा वन एटी। हटाओ पहले इसको, लगाओ इसको, वन एटी अपॉन में टेन। अरे ये क्या आ रहा है, ऑप्शन में है भी क्या नहीं, चलो चेक करते हैं। अरे थर्ड ऑप्शन चेक करो, ऑप्शन नंबर सी। अच्छा एटीन के आगे सर आपने किलोमीटर पर आर नहीं लगाया, चलो लगा देते हैं, लो किलोमीटर पर आर, हमें लगा वो मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है। चलो लीजिए, Option number C is correct. चर्चा कैसे करी है देख लीजिए जी, दिखा देते हैं थोड़ा वापस से, लीजिए आइए जरा। हाँ, एक ही मेथड है, उसको हम बारी बारी फॉलो कर रहे हैं। मेथड एक ही फॉलो करना, अलग अलग मेथड से करना स्टार्ट करोगे तो बिल्कुल गच्चा खा जाओगे कि कौन से वाला करें पेपर के अंदर। वैसे तो हमें एक्चुअली जब क्लासरूम में करते हैं या खुद घर पर करते हैं उस टाइम तो वक्त बहुत मिलता है, पर जब पेपर में जाते हैं उस टाइम टाइम ड्यूरेशन की वैल्यू कम हो जाती है। केमिस्ट्री भी होती है, बायोलॉजी भी होती है और physics होती है, तो physics में टाइम मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, फिर क्वेश्चन रह जाते हैं, फिर दिक्कत रहती है। चलिए 18 इसी फॉलो कर रहे हो, टोटल टाइम निकालने वाला फॉलो कर रहे हैं तो उसको ही फॉलो कीजिए, ठीक है। डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम उसी तरह करना स्टार्ट किया, एलसीएम वेलसीएम लिया और काट पीट करनी स्टार्ट की। एट the end हमारा आंसर जो आया वो कितना आया, कितना आया 18 किलोमीटर पर आवर, और आराम से आया है। और इसमें चर्चा क्या की है वो भी देख लेते हैं। सेम बात की है, डिस्टेंस ट्रैवल कितनी, डिस्टेंस ट्रैवल कितनी की है, अरे सर क्या ही कर रहे हो, एस की है बेटा one third one third one third, ten twenty sixty, ये तो गिवन ही है हमें, ये तो गिवन है, इसमें कहाँ चर्चा में दिक्कत है। अपॉन में लाओ, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, इसने यहीं पर एलसीएम लेके काट पीट कर दी, तो हमारी वैल्यू कितनी आई, एस की वैल्यू कितनी आई, एस अपॉन एटीन आई, मतलब किसकी वैल्यू आई, टोटल टाइम टेकन की वैल्यू आई। उसके बाद डिस्टेंस हमने कितना मान लिया, जैसे मैथ्स में मानते थे, सर मैथ्स को तो बोलो ही मत, भूल चुके हैं हम, बायोलॉजी पढ़ते हैं, आओ बायोलॉजी पढ़ते हो तो हमारी वैल्यू कितनी आई थी 18। Option number C is correct, clear है। चलो क्वेश्चन नंबर दिया है 6, एग्जाम्पल नंबर 6 या क्वेश्चन जो भी बोलना चाह रहे हो। एक कार है वो कवर कर रही है फर्स्ट हाफ को, डिस्टेंस को two places at 40 kilometre per hour and another half 60 kilometre per hour. The average speed of the car is, उन्नीस सौ नब्बे में पूछा गया जी। देखिए जी, मेरे को नहीं लगता इसमें कुछ प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि लास्ट वाला हमने किया था वो तीन एंटायर स्पीड की बात करी थी, इसमें जो स्पीड एवरेज स्पीड जो भी पूछ रहा है उसमें दो चीजों को कवर कर रहा है। तो जहां पर आपने वन बाई थर्ड पार्ट लिया था, यहां पर हम कितना पार्ट ले लेंगे, दो, मतलब एस बाई टू से कवर कर लेंगे। और हमारा टोटल जो डिस्टेंस रहता है, बड़ा वाला लिखते हैं ताकि चर्चाओं में दिक्कत ना आए, वो कितना लेंगे, एस, मानते हो? चलो ठीक बात है, इरेज कर दें। सर ये क्या ही लिखते हो, अरे लो लो। Option number first 40, second 48, third 50 and last option is 60 kilometre per hour. अच्छा तो क्या करोगे, पॉज करोगे और करना स्टार्ट करोगे, सीधा बता दें, कोई दिक्कत थोड़ी है। चलिए टोटल डिस्टेंस कवर क्या है, एस है, ठीक है, और S by two, S by two करके करोगे। हमने एस बाई टू कितना दिया है, 40 दिया है, एस बाई टू कितना दिया है, 60 दिया है, तो एस अपॉन एटीन आ जाएगा और इस चर्चा को करेंगे कितना आ जाएगा, option number B is correct.
अच्छा आवाज़ आ रही, करवाएं क्या? लो आओ जरा करवा देते हैं, कुछ नहीं इसमें दिक्कत ही नहीं है। टोटल डिस्टेंस कितनी है? एस है। तो पहला हाफ जो कवर कर रहा है कितने में कवर कर रहा है बेटा? 40 में कवर कर रहा है। सेकंड जो हाफ कितने, कितने में कवर कर रहा है? 60 में कवर कर रहा है। ये हमारे पास क्या आ गया? टाइम, वो भी कौन सा? टोटल। अब चर्चाओं में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ये आएगा 18 और ये आएगा 120। यहां से काट पीट करना चाह रहे हो तो यहीं से काट पीट हो जाएगी, नहीं तो आगे कर सकते हो। ऊपर भेजे, चलो। डिस्टेंस कितनी बोली है? एस बोली है। एस कॉमन लिया, one upon eighty plus one upon one twenty. अब कुछ नहीं करना, काट पीट करनी है। इसके बाद लो वन अपॉन वन ट्वेंटी कितना आएगा इसका? बारह छः में नाइन सिक्सटी आएगा, ठीक है। उस हिसाब से एलसीएम लेके काम बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ तक कवर कर दे, बहुत सफिशियंट है। देखो हमारा जो वैल्यू लास्ट में आया, अगर इस ऐसे केस में अगर यहाँ से आप ये भी कर सकते हो जो उसने अगले स्लाइड में किया हुआ ये भी कर सकते हो, जैसे लास्ट स्लाइड में हमने नहीं किया था कि यहाँ पे इसका एलसीएम ले लिया इसने, सीधा एलसीएम लेके कितना आ गया 240 ले लिया और ये 5 एस लेके काट पीट कर दी। और यहाँ हम क्या कह सकते हैं, यहाँ हम कह सकते हैं यहाँ एलसीएम लेके कर सकते हैं। तो दोनों चर्चाओं में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बड़ा बिल्कुल आसान है। ये लास्ट जो 3 वाला है और ये कितना दिया है, 2 वाला दिया है। अब देखिए सीक्वेंस चेक करिए थोड़ा सा, ये चर्चाओं में दिक्कत थोड़ी है, यहाँ से कर ले, लेंगे। 960 जो जितना भी आएगा आपका एलसीएम, और चर्चाओं में हमने बोला गया है कितना वैल्यू आएगा, 48 किलोमीटर पर आवर। मुझे लगता नहीं ये क्वेश्चन कराने की आवश्यकता रहेगी, बिल्कुल आसान है और तसल्ली से कर लिया जाएगा। मेथड वही है, बिल्कुल सेम मेथड है, कहीं दिक्कत नहीं आएगी। टोटल डिस्टेंस कवर कितनी मानी है, एस मानी है, ये कितना है एस बाई फोर्टीन, खचक खचक कटा 48 किलोमीटर पर आवर आंसर आया। और ये तरीका करना चाह रहे हो, इसके बाद क्या करोगे, एलसीएम करके आंसर निकालोगे। क्लियर है? क्लियर है, चलो ठीक बात है। अब करना क्या है कि ये जो पार्ट है देखो, इसमें एक चीज़ दिखाते हैं आपको, इसमें एक ट्विस्ट वाली चीज़ दिखाते हैं। 90 90 में आया हुआ है और ये कितने में आया हुआ है, ये वाला जो क्वेश्चन है ऊपर ऊपर भागा हुआ है क्या ये? हाँ देखो, अब देखो इसमें तीन, तीन वाला काम आ गया, 1991 में आया हुआ है, मतलब ये क्वेश्चन क्या है लगभग बराबर से रहते हैं। 19 में भी लगभग ऐसा क्वेश्चन नहीं आया हुआ है, तो चर्चाओं में कहाँ दिक्कत नहीं है, आनी चाहिए। चलो ठीक बात है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन हमने 48 निकाला, इसमें आप इसका एलसीएम लेके कर लेना, सेम बात आएगी, कोई दिक्कत नहीं है। S by two forty, forty eighty, छः दूनी बारह, वन एट, वन ट्वेंटी, ठीक है, चलो ठीक है। अब हमारा, हमारा हमेशा की तरह चर्चाओं के में क्या आता है, एक की नोट आता है। चलो की नोट बनाते हैं।
और ये हमारे क्या रहते हैं, चांद सितारे। आओ देखते हैं पहला पहला पॉइंट क्या रहेगा हमारा स्पीड के बारे में। सीधा बात करें एवरेज स्पीड के बारे में, total distance upon total time. इससे लगभग क्या सभी न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाते हैं। यूनिफॉर्म में क्या करते हैं, यूनिफॉर्म पहन के आते हैं, नहीं बिल्कुल तरीके से पहननी है। इक्वल टाइम और इक्वल ही क्या है, डिस्टेंस है। किसी प्रकार का ये अपॉन वाला साइन नहीं है, बराबर का नहीं है। और ये नॉन यूनिफॉर्म क्या होता है, अनइक्वल इक्वल टाइम। बस इंस्टेंटेनियस स्पीड की बात करेंगे, किसी भी पर्टिकुलर टाइम की बात करेंगे। फॉर्मूला लिखते हैं सीधा, limit delta t tends to zero D S upon D T या delta S upon delta T, खत्म। इतनी सी चर्चा थी, पर सवाल देखो कितने बढ़िया बढ़िया पूछे गए हैं NEET में। अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा वेलोसिटी, उसके बाद एक्सेलरेशन, उसके बाद इक्वेशंस, और ऐसे आगे चलता रहेगा मोशन अंडर ग्रेविटी। तो चर्चाएं बिल्कुल बराबर चलेंगी और नोट्स बनाते रहिए, काम बनता रहेगा। NEET के जितने भी सवाल आते हैं वो बराबर लेके आएंगे, चाहे एक्सेलरेशन का हो, चाहे इक्वेशंस का हो, मोशन ऑफ इक्वेशन का हो, मोशन अंडर ग्रेविटी का हो, रिलेटिव वेलोसिटी का हो, किसी भी पार्ट का हो, वो बराबर चलेगा। तो आज के लिए इतना ही। नोट्स बना के रखिए, संयम बना के रखिए, बढ़िया कोर्स हो जाएगा और बढ़िया काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। Thank you very much.